Hello friends, welcome to back our YouTube educational channel. आज हम पढ़ने वाले हैं वसंत स्टैंडर्ड सिक्स का चैप्टर नंबर वन, वसंत का वह चिड़िया जो। तो वह चिड़िया जो चोच मारकर दूध भरे जूरी के दाने रुचि से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बड़े वन बाबा की खातिर रस रस उदेल कर गा लेती है। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे वज़न से बहुत प्यार है, विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोच मारकर चढ़ी नदी का दिल ततोल कर जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली है हूँ है मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। ठीक है, ये आपका लिखा है केदारनाथ ने अग्रवाल, केदारनाथ अग्रवाल ने ये स्टोरी आप, ये आपकी कहानी लिखी है। देखिए ये आपकी वह चिड़िया जो चोच मारकर, वो चिड़िया जो चोच मारकर दूध भरे जूरी के दाने, दूध से भरे जूरी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, एकदम रुचि से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया, वो छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली, नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर, कंठ यानी आपका होता है गला, वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बड़े वन बाबा की खातिर रस उदेल कर गा लेती है। वह छोटी मुंह बोली चिड़िया, वह छोटी मुंह बोली चिड़िया, जो छोटी मुंह बोली चिड़िया होती है, नीले पंखों वाली मैं हूँ, वो नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है, मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोच मारकर, वह चिड़िया जो चोच मारकर चढ़ी नदी का दिल तो ततोल कर जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। तो ये था आपका पाथ के बारे में, ठीक है, ये आपका पाथ के बारे में बताया गया है कुछ। कवि ने बताया है कि उसे, उसके स्वभाव में नीले पंखों वाली एक छोटी चिड़िया है। कवि ने बताया कि उसके स्वभाव में नीले पंखों वाली एक छोटी चिड़िया है। वह संतोषी है, वो बहुत संतोषी है, अन्न से बहुत प्यार करती है। वह अपनेपन के साथ कंठ खोलकर पुराने घने वन में बेरोक गाती है, मुँह बोली है, एकांत में भी उमंग से रहती है। वह उफनती है नदी के विषय में जानकर भी जल की मोती सी बूंदों को चोंच में भर लाती है। उसे स्वयं पर गर्व है, वह साहसी है, उसे नदी से लगाव है। कवि ने अपने भीतर की कल्पना कल्पित चिड़िया के माध्यम से मनुष्य के महत्वपूर्ण गुणों को उजागर किया है। तो ये आपका प्रश्न है जो आपका होमवर्क जाएगा। अनुमान और कल्पना। कवि ने नीली चिड़िया का नाम नहीं बताया। इसमें जैसे कि आपका अनुमान और कल्पना करने वाले क्वेश्चन कि जो कवि है उसने नीली चिड़िया का नाम नहीं बताया। वह कौन सी चिड़िया रही होगी, वो कौन सी चिड़िया रही होगी, जैसे कि कौवा होगा, तोता होगा, मैना होगा, कौन सी चिड़िया? इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए पक्षी विज्ञानी सालीम अली की पुस्तक भरी भारतीय पक्षी देखो। अब इस प्रश्न का आंसर के लिए आपको क्या करना है, सालीम अली की पुस्तक, सालीम अली की पुस्तक भारतीय पक्षी को देखना है आपको। इनमें ऐसी पक्षी भी शामिल है जो जाड़े में एशिया के उत्तरी भाग और अन्य ठंडे देशों में भारत आते हैं। उनकी पुस्तक को देखकर तुम अनुमान लगा सकते हो कि इस कविता में वर्णित नीली चिड़िया शायद इनमें से कोई एक रही होगी। तो आपको बताएँ जैसे कि नीलकंठ है, वो छोटा किलकिला है, कबूतर है या बड़ा पतरिंगा है। मेरे हिसाब से तो नीलकंठ। नीचे कुछ पक्षियों के नाम दिए गए हैं, नीचे कुछ पक्षियों के नाम दिए गए हैं, उनमें याद कोई यदि कोई पक्षी एक से अधिक रंग का है तो लिखे कि इस उसके किस हिस्से का रंग कैसा है। जैसे तोता की चोंच लाल है, शरीर हरा है। अब मैना, कौवा, बतख, कबूतर, ये सब आपके हैं, आपको बताने हैं। ये बहुत ही अच्छी है, ये आपको होमवर्क जाएगा। थर्ड फोर्थ भी आपका होमवर्क जाएगा। भाषा की बात, पंखों वाली चिड़िया, नीले पंखों वाली चिड़िया। अभी देखो, पंखों वाली चिड़िया और नीले पंखों वाली चिड़िया में बहुत अंतर होता है। ऊपर वाली दराज और सबसे ऊपर वाली दराज, ऊपर यानी थोड़ा ही मतलब जितना ऊपर आप कह सको, लेकिन सबसे ऊपर यानी सबसे ऊपर वाली दराज, ठीक है। यह रेखांकित शब्द विशेषण का काम कर रहे हैं। ये शब्द चिड़िया और दराज संज्ञाओं की विशेषता बता रहे हैं। अंतः रेखांकित शब्द विशेषण है और चिड़िया दराज विशेष्य है। यहाँ वाला वाली जोड़ कर बनाने वाले कुछ और विशेषण दिए गए हैं। ऊपर दिए गए उदाहरणों की तरह इनके आगे एक एक विशेषण और जोड़े। जैसे मोरों वाला बाग, पेड़ों वाला घर, पेड़ों वाला घर शायद तक झोपड़ी होगा, फूलों वाली क्यारी, स्कूलों वाला रास्ता, हंसने वाला बच्चा, मूछों वाली आदमी वाला आदमी। तो इसी के साथ आपका ये सब होमवर्क जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए। मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।